Hello students power supply arrangements में आज हम स्टडी uh, करेंगे इंटरप्टर के बारे में। तो चूँकि uh, मैं ये बता चुका था कि एक इंटरप्टर एक ऐसा डिवाइस है जो फॉल्ट डेवलप होने पर ऑटोमेटिकली सर्किट को ब्रेक करता है। Okay students, a device that automatically breaks an electric circuit if a fault develop. तो ये आपको हमेशा याद रखना है कि अगर ये फॉल्ट डेवलप होता है सर्किट में तो ये ऑटोमेटिकली आपका ब्रेक कर जाता है student. Then now we come point what is the function of sub station. देखिए हमें फंक्शन तो सब स्टेशन को बहुत सारे होते हैं, लेकिन आपका की पॉइंट्स के रूप में जो कि आपको इतना एक ब्रीफ समरी है, शॉर्ट समरी है, जिसे आपको उतना आइडिया मिलना चाहिए कि क्या फंक्शन है सब स्टेशन का। तो ये सब स्टेशन का सबसे बड़ा पहला प्राइमरी फंक्शन तो ये है कि with the help of transformer step up और स्टेप डाउन करना, वोल्टेज का, वोल्टेज का स्टेप अप और स्टेप डाउन करना, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, ट्रांसफार्मर के हेल्प से हम सब स्टेशन में आप देखते होंगे कि कहीं कहीं सब स्टेशन के थ्रू हम मान लीजिए ग्यारह के वी या बहुत ज़्यादा हाई वोल्टेज में जब जो ट्रांसमिशन लाइन आ रही होती है, हम उसको स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर से वोल्टेज को हम 440 में लाते हैं, फिर 220 में लाते हैं। That's why we say that कि हम लोग का यहाँ पे बहुत बड़ा फंक्शन होता है सब स्टेशन का, स्टेप अप और स्टेप डाउन जो है with the help of transformer. Okay, and the second point is connection of separate transmission and distribution lines into system to increase the efficiency. और जैसा कि स्टूडेंट्स हम जानते हैं कि सब स्टेशन में होता क्या है कि एक ट्रांसमिशन का सेपरेट होता है और डिस्ट्रीब्यूशन का सेपरेट सिस्टम लगा होता है सब स्टेशन में। स्टूडेंट्स, ट्रांसमिशन ऑफ लाइन मतलब का ये, इसका मतलब ये हुआ कि आप लाइन को ट्रांसमिट कर रहे हैं फ्रॉम लॉन्ग डिस्टेंस, लाइक कि from Bhakra Nangal dam Punjab to Bihar, ये ट्रांसमिशन सेक्शंस अलग हो गए और डिस्ट्रीब्यूशन जो कि अपने शहरों के छोटे छोटे शहरों में, घरों कस्बों में हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं पावर को। ओके स्टूडेंट्स, तो ये भी फंक्शन आपका, ये भी सारा काम सब स्टेशन के थ्रू ही किया जाता है students. And that third point is to increase the reliability of power supply. और तीसरा आप ये कह सकते हैं कि पावर सर्किट मतलब electric circuit sorry power system power station का सबसे ज़्यादा एक और फंक्शन ये है कि बहुत ज़्यादा एक रिलायबिलिटी सप्लाई करता है, रिलायबल है। और sectionalising of power system to increase the reliability. हम हर सेक्शन को, हर खंड को आप इस तरह से भी समझ सकते हैं, जैसे आपने बताया था कि रेलवे का हर अपना अपना एक खंड होता है, feeding post, sub station post, तो हर खंड को पावर सिस्टम सप्लाई करते हैं, पावर सप्लाई सप्लाई करते हैं, इससे हमारा रिलायबिलिटी इंक्रीज हो जाता है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये हमारा फंक्शन ऑफ सब सब स्टेशन था students. Now come the point, what is the power transformer? तो power transformer are needed to fulfil the main duty of sub station, step up and step down voltage transformer. देखिए पावर ट्रांसफार्मर का जरूरत सब स्टेशन में सबसे ज़्यादा होता है स्टेप अप वोल्टेज का करना या तो फिर स्टेप डाउन करना। ओके स्टूडेंट, पावर ट्रांसफार्मर का जहाँ पे ग्यारह के we generate हो रहा वहाँ पे स्टेप अप कर दिए और जहाँ रिसीव कर रहे हैं वहाँ स्टेप डाउन कर दिए। Okay students, what is elementary section? आपको पावर सप्लाई अरेंजमेंट में एलिमेंट्री सेक्शन क्या होता है ये जानना भी जरूरी है students. Elementary sections are the sub sections of each sub sections for make the maintenance easy. देखिए एलिमेंट्री सेक्शन जो है एक सब सेक्शन होता है और इस सब सेक्शन में हमारा मेंटेनेंस, अगर हर सब सेक्शन का अलग-अलग सेक्शन बटा हुआ होगा तो हमारा मेंटेनेंस बहुत आसान हो जाएगा स्टूडेंट्स। और name the major equipment use at traction sub station. आपको ट्रैक्शन सब स्टेशन में कुछ मेजर इक्विपमेंट का नाम बताइए और उसमें एक इक्विपमेंट जो मुख्यतः तीन इक्विपमेंट का नाम आता है वो है ट्रैक्शन का ट्रांसफार्मर। देखिए स्टूडेंट्स, ट्रैक्शन ट्रांसफार्मर जो कि रेलवे के लिए आता है स्पेशल, वो ट्रैक्शन ट्रांसफार्मर जो रेलवे का ट्रैक्शन सब स्टेशन में सबसे ज़्यादा मेजर इक्विपमेंट का रूप में माना जाता है। सर्किट ब्रेकर माना जाता है एंड then after interrupter. ये कुछ मेजर इक्विपमेंट है जो कि ट्रैक्शन ऑफ सब स्टेशन के रूप में इसको मेजर इक्विपमेंट के रूप में रखा गया है students. Question number five, what do you mean by auxiliary transformer? आपको मैंने बताया था कि ऑक्सिलियरी ट्रांसफार्मर जो है एक्चुअली में charging of battery, lighting, signal, ये सारा सब स्टेशन में जो काम होता है, सब स्टेशन में बैटरी भी होता है जिसको चार्ज करने का काम, लाइटनिंग का काम, सिग्नल का काम, ये सारा काम आपका ऑक्सिलरी ट्रांसफार्मर करता है students. Next question, O H E. O H E का फुल फॉर्म होता है ओवरहेड इक्विपमेंट। आप देखते होंगे कि ट्रेनों के छत पे जो लगा होता है जिससे करंट को कलेक्टर कलेक्शन करते हैं, that is called overhead equipment. Next point हमारा आता है what is insulated overlap. Insulated overlap क्या होता है स्टूडेंट्स? इंसुलेटेड ओवरलैप आपको आगे पढ़ना था, लेकिन फिर भी आपको इंसुलेटेड ओवरलैप की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए कि insulated overlap provide isolating facility for maintenance and operation of overhead equipment. जब भी ओवरहेड इक्विपमेंट का ऑपरेशन या मेंटेनेंस होता है तो ये आइसोलेटिंग का काम बहुत अच्छा करता है, आइसोलेटिंग फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। कब? जब मेंटेनेंस और ऑपरेशन होता है ओवरहेड इक्विपमेंट का। Now next question is coming point कि why neutral section is provided in AC traction system.
आप neutral section AC traction system में क्यों प्रोवाइड करते हैं? तो neutral sections are provided in AC traction system to protect the system from lightning strokes. आप लाइटनिंग स्ट्रोक से प्रोटेक्ट के लिए न्यूट्रल सेक्शंस का प्रोवाइड किया जाता है एसी ट्रैक्शन सिस्टम से स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, ये आपका कुछ पॉइंट था। Now the come the point feeding post. देखिए स्टूडेंट्स, फीडिंग पोस्ट जो है एक्चुअली में आ, रेलवे का जो सब स्टेशन होता है उसे दो किलोमीटर आ, का डिस्टेंस गैपिंग होता है। और मैं आपको बताऊं कि ये जो आपको डायग्राम जो दिख रहा है आपके, वो आपको मैं बताऊं कि ये जो डायग्राम है, एक मिनट स्टूडेंट्स, हाँ ये जो जस्ट वेट ए मिनट, ये आपका जो डायग्राम है और ये डायग्राम जो है इसको आप एक तरह से समझिएगा कि रेलवे ट्रैक के ऊपर का ये एक वायरिंग सिंपल है। देखिए ये अप एंड डाउन्स आपको दिख रहा होगा, इन फिगर में आपको अप एंड डाउन्स दिख रहा होगा। तो इसके बगल में, इसके बगल में ये सारा चीज़ इलेक्ट्रीफाइड ट्रैक का है, लाइटिंग अरेस्टर लगा होता है अप एंड डाउन, ये फीडर पोस्ट इसको कहते हैं। इसमें सब स्टेशन से हम देखिएगा 25 केवी का सप्लाई लेते हैं, देन उसके बाद से सर्किट ब्रेकर लगाते हैं, देन उसके बाद से एफ पी फीडिंग पोस्ट लगाते हैं और फीडिंग पोस्ट से ऑक्सिलरी ट्रांसफार्मर लगाते हैं। देन आफ्टर जो चार आपका इंटरप्टर लगाता है, ये एक टू वन इंटरप्टर जो है वन टू थ्री फोर, ये चार इंटरप्टर लगा हुआ है students. Then after electrified track है, लाइटिंग अरेस्टर है। तो ये याद रखिए कि फीडर सप्लाई क्या करता है, जो ओवरहेड एक्सटेंशन मैंने बताया स्टूडेंट्स ओ एच ई, याद रखिएगा ये जो मैंने ओ एच ई का नाम बताया वो एक्चुअली में जो करंट कलेक्शन करता है आपको सब स्टेशन या सप्लाई लाइन से, तो each feeder sub supply overhead extension on one side of the feeding post through interrupters controlling supply to the individual line. आप इसको ध्यान से समझिएगा स्टूडेंट्स कि ये का ओवरहेड एक्सटेंशन को सप्लाई करता है, ओवरहेड एक्सटेंशन को सप्लाई करता है one side of the feeding post through interrupter. Interrupter से फीडिंग पोस्ट, देखिएगा स्टूडेंट चार इंटरप्टर लगा देने पर फीडिंग पोस्ट करवा रहा है। ओके स्टूडेंट्स, तो feeding post through interrupter controlling supply to the individual line. Four interrupter at each feeding post. आप देखेंगे स्टूडेंट्स चार इंटरप्टर्स आपके लगे हुए हैं, वन टू थ्री फोर, ये चार इंटरप्टर्स जो है आपको ये क्या करा है, four interrupter at each feeding post.
It is located opposite the electrified track on tower. ये आपका ट्रैक के अपोजिट में लोकेटेड है students. Feeding post are remote control and located two kilometre away from the sub station. Feeding post जो है ये रिमोट कंट्रोल है, रिमोट कंट्रोल से ये रिमोट किया जाता है और ये जो है दो किलोमीटर सब स्टेशन से दूरी पर होता है स्टूडेंट्स, सब स्टेशन से दूरी पर। आप इस इस फिगर को देखेंगे स्टूडेंट्स तो देखिए पच्चीस के बी का सप्लाई अरेंजमेंट, आपका पच्चीस के बी का सप्लाई लिया जा रहा है। ओके स्टूडेंट, देन आपका सर्किट फीडिंग पोस्ट। तो इस प्रकार से आप इसको समझ सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे व्हाट्सअप करें। Okay, thank you students.